दोस्तों ये है हमार पास Redmi Note 7 Pro और मैं इसमें यूज़ कराऊं OnePlus 7 Port OxygenOS 11 का Stable ROM काफी सही ROM है यार इसके features और performance काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है तो आज मैं इस ROM के बार में पूरा detail में बताऊंगा और installation process भी बताऊंगा और कुछ दिक्कत आएगी वो भी मैं इसमें बता दूँगा तो चलिए let's begin बात करें ROM के तो काफी सही ROM है मस्त चलता है बिल्कुल और यहाँ पर आपको interface भी काफी सही देखने को मिल जाता है और बात करें settings की तो इसमें सभी features जो है बिल्कुल walking condition में देखने को मिलती है दिक्कत वाली बात नहीं आती है इस ROM में बात करें features की तो काफी बढ़ी features मिल जाएंगी तो यहाँ पर सबसे पहले display में चलते हैं यहाँ पर आपको बहुत सर आप्शन देखने को मिलेंगे dark mode perfectly work करता है उसके बाद back चलते हैं यहाँ पे vibrant color effect भी perfectly work करता है उसके बाद ambient display भी मिल जाता है इसको on मत करो बैटरी थोड़ा drain हो जाएगा उसके बाद यहाँ पे जो status बार में चले तो यहाँ पे battery percentage वगेरा शो करवा सकते हो circle portrait दिखा सकते हो battery style ठीका icon manager वगेरा है network speed भी auto rotation काम करता है लेकिन यहाँ नहीं किसी मतलब और application में जैसे की gallery में वगेरा उसके बाद customization की बात करें तो यहाँ पे ancient color set कर सकते हो बहुत सरे option है ठीक है system icon set कर सकते हो different type के icon pack यहाँ पे दिए गये हैं आप अलग-अलग set कर सकते हो font वगेरा आपको दो type मिल जाते हैं उसके next option की बात करें sound and vibration की काफी अच्छा sound quality देखने को मिलता है earpiece का sound उससे भी बहुत जबरदस देखने को मिलता है उसके बाद buttons and gesture में जाए और यहाँ पे navigation bar and gesture में जाए तो यहाँ पे navigation button swipe वगेरा कर सकते हो action वगेरे set कर सकते हो buttons का ठीक है gesture भी यूज़ कर सकते हो जैसे कि मै कर जाओगे तो यहाँ पे जो three finger screenshot है बिल्कुल perfectly walk करता है उसके बाद race to answer जो है switch यह वाला option भी बहुत सही है मतलब जब भी phone आता है अपने कान के बास लगाओ बिल्कुल आपका phone उठा लेता है उसके बाद double tap to wake जो है वो बिल्कुल perfectly walk करता है back चलते है उसके बाद next option की ब बैटरी की बात करें तो ठीक ठाक है बैटरी backup medium देखने को मिलेगा ठीक है और छोट असा हलका सा heating का issue देखने को मिलेगा ठीक है ज्यादा नहीं हलका सा और यहाँ पे optimized charging का option देखने को मिलता है मैं इसको enable करके रखा है जो की काफी बढ़िया काम करता है utilities में आपको parallel apps का support देखने को मिलेगा app locker का भी support देखने को मिलेगा यहाँ पर अपना phone turn off turn on का जो है timing set कर सकते हो system की बात करें तो यहाँ उतना कुछ खास नहीं है about phone की बात करें तो इस तरह का interface से कुछ-कुछ चीज़े wrong लिखिए आप पर उसके बाद android 11 पर run कर रहा है हमारा phone और यहाँ पर आपको hydra plus का kernel देखने को मिल चायता है जो कि काफी अच्छा kernel है back चलते हैं और यहाँ पर कुछ और चीज़े भी checkout कर लेते हैं तो यहाँ पर gcam perfectly work करता है दिक्कत बिल्कुल नहीं देता है और लेकिन यहाँ पर anx camera दिक safety net जो है वो भी checkout कर देता हूँ safety net default आपका pass है और route करने के बाद भी pass है performance वगरा काफी अच्छा देखने को मिल जाता है अब बात करते हैं कुछ दिक्कतों की तो सबसे पहले पहला problem आता है आपका anx camera walk नहीं करता है दूसरा problem यह है कि आपका आप sd card को access नहीं कर पाऊंग कैसे इंस्टॉल करते हैं सिर्गरीं को अल्रेडी विडियो बना रखा है वाइप पे जाहिए dalvik के system window data को select कीजिए उसके बाद swipe कर दीजिए मैं installation process बहुत धीरे दिखा रहा हूं ताकि आपको अच्छे से समझा जाए उसके बाद back जैना यह complete होने के बाद install पे जाहिए ROM select क कर लेनी आपको ROM की link description में है वहाँ से आपको download कर लेना है तो यह रहा ROM हमारा 1 plus 7 oxygen OS 11 stable wallet इसको select करना है simply ठीक है उसको select करने के बाद simply add more zip क्लिक करना है उसके बाद आपको यहाँ पर जो है dfe को select कर लेना है और simply swipe कर देना है तो यह दोनों चीज़े flash हो जाएगी of course मैं जो decryption में है मेरा phone क्योंकि मेरा internal storage मुझे wipe नहीं करना है मेरा data उसमें है so मैं decryption की file जो dfe उसको flash कर रहा हूं ठीक है उसके बाद simply यह जैसी flashing complete हो जाएगा इसके बाद आपको reboot system का option दिखेगा उस पर simply आपको click कर देना है तो जैसे आप देख रहे हो reboot system का option आ चुक चाल हुए जाएगा चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो एक बर playlist चेक आउट कर लो काफी interesting वीडियो बना रखी आपको पसंद आएंगी